Hello everyone, welcome to physics corner. आज अपन IIT JAM 2024 की कट ऑफ का डिस्कशन अपन करने वाले हैं। physics से रिलेटेड अपन इसमें बात करेंगे, ठीक है। तो देखो कट ऑफ बात करें तो जनरल और ईडब्ल्यूएस की जो कट ऑफ रहेगी 22 से 25 के बीच में इसमें कट ऑफ रहेगी, ठीक है। इन दोनों के बीच में कट ऑफ रहेगी। पेपर का जो एनालिसिस किया गया है उसके अकॉर्डिंग 22 से 25 के बीच में आपकी कट ऑफ रहेगी। और ओबीसी की जो कट ऑफ रहेगी वो 20 से 22 के बीच में, एससी की 18 से 20 के बीच में और एसटी की 17 से 18 के बीच में यहाँ पर कट ऑफ रहने वाली है, ठीक है। और जो इसमें जो क्वेश्चंस चैलेंज करने हैं आंसर की में, फाइनल आंसर की में, वो भी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो बना के बता दूंगा। और इसमें जो आईआईटी मिलने की संभावना है कम से कम 750 रैंक तक संभावना रहेगी। किसमें? आईआईटी मिलने की जनरल में, ठीक है। आईआईटी मिलने की जनरल में संभावना रहेगी 750 रैंक तक, ठीक है। और करीबन 1100 रैंक के आसपास संभावना रहेगी ओबीसी में, और करीबन आपके पास 800 रैंक के आसपास संभावना रहेगी किसमें? ईडब्ल्यूएस में। और आपके एससी एसटी में पंद्रह सौ, सौ, एस सी एस टी में पंद्रह सौ, सोलह सौ रैंक तक भी संभावना रहती है कि आपको अच्छी आईआईटी, मतलब लास्ट आईआईटी की जो रैंक रहेगी 750 जनरल की रहेगी, मतलब 750 तक जितने भी जनरल के कैंडिडेट हैं उनको सबको आईआईटी मिल जाएगी, ठीक है। और जनरल और ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ बताई दी 22 से 25 के बीच में, ओबीसी की 20 से 22 के बीच में, एससी एसटी की 18 20 और 17 18 के बीच में रहेगी, ठीक है। और पुरानी जो कट ऑफ है सारी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। दो हज़ार चौबीस की, चौबीस की तो ये है, 23 की और 22 की, 21 की सारी कट ऑफ्स इसमें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं नीचे डाल दूंगा, तो वहां से भी आप चेक कर सकते हो, ठीक है। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.